हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल BIOLOGY MENTOR में। आज हम लोग जीव जगत का वर्गीकरण अध्याय के अंतर्गत प्रोटिस्टा जगत के समूह प्रोटोजोआ के विषय में पढ़ेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। प्रोटोजोआ समूह, प्रोटो का अर्थ होता है प्रिमिटिव और जोआ का अर्थ होता है एनिमल्स, अर्थात इस समूह में जो ऑर्गेनिज्म होते हैं काफ़ी सूक्ष्म होते हैं। इनकी कोशिका यूकैरियोटिक टाइप की होती है। इनमें जो केंद्रक होता है वह केंद्रक आवरण से ढका रहता है, अर्थात न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। और कोशिका के अंदर जो सेल ऑर्गेनल है जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्जी बॉडी है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, तो इस तरह से जो जो झिल्लीयुक्त कोशिकांग होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। इनके कुछ लक्षणों के विषय में हम लोग समझते हैं। जो प्रोटोजोआ है उसके सभी सदस्य परपोषी होते हैं। जो प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ के जो सदस्य होते हैं वो कैसे होते हैं? परपोषी होते हैं, अर्थात अपना भोजन दूसरे जीवों से प्राप्त करते हैं। ये परभक्षी अथवा परजीवी के रूप में अपना जीवन यापन करते हैं। परभक्षी का तात्पर्य है कि ये दूसरे जीवों को खाकर उससे अपना भोजन प्राप्त कर सकते हैं, उससे ऊर्जा प्राप्त करेंगे और साथ ही साथ ये परजीवी के रूप में भी रह सकते हैं, पैरासाइट के रूप में दूसरे जीवों के शरीर में रहकर वहाँ से अपना भोजन प्राप्त करते हैं और उनमें विभिन्न प्रकार की के रोग भी फैलाते हैं। प्रोटोजोआ को मुख्य रूप से हम चार समूह में बांट सकते हैं। ये समूह हैं, नंबर पहला अमीबीय प्रोटोजोआ या अमीबॉइड प्रोटोजोआ उसको कहते हैं। दूसरा है कशाभी प्रोटोजोआ या Flagellated Protozoa. तीसरा है पक्ष्माभी प्रोटोजोआ या Ciliated Protozoa और चौथा है स्पोरोजोआ। तो एक एक कर इन चार समूह के विषय में हम लोग समझते हैं। पहला समूह है अमीबीय प्रोटोजोआ या Amoeboid Protozoa. ये अमीबॉइड जो प्रोटोजोआ होते हैं ये जीवधारी स्वच्छ जल, समुद्री जल और नम मृदा में पाए जाते हैं। जैसे जो छोटे-छोटे जो तालाब हैं या पोखर हैं या समुद्री जल है या नम मृदा है, उसमें अमीबा या अमीबी जो प्रोटोजोआ होते हैं आसानी के साथ देखे जा सकते हैं। इनके शरीर में कुछ ऐसे अंग होते हैं जैसे कि कूटपाद या स्यूडोपोडिया, वो पाए जाते हैं। उसकी सहायता से अपना ये भोजन भी प्राप्त करते हैं, भोजन को पकड़ते हैं, अर्थात अपना शिकार पकड़ते हैं। और जो कूटपाद या स्यूडोपोडिया हैं वह चलने में भी सहायक होते हैं, अर्थात स्यूडोपोडिया इनके शरीर में ऐसा अंग है जिसके दो मुख्य कार्य हैं। नंबर पहला, भोजन को पकड़ने में ये सहायक होता है और नंबर दूसरा, गति करने में या चलने में ये सहायता प्रदान करता है। इनके जो समुद्री प्रकार हैं, जो अमीबीय प्रोटोजोआ के समुद्री प्रकार हैं, उनकी जो सतह होती है, जो बाहर जो शरीर की जो सतह होती है वहाँ पर सिलिका प्रेजेंट रहती है, सिलिका का कवच पाया जाता है। इनमें कुछ ऐसे जीव भी होते हैं जो कि परजीवी भी होते हैं। उदाहरण के लिए एंट अमीबा, इसका जो साइंटिफिक नेम है Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, इसके द्वारा अमीबीय पेचिस होता है। ठीक है, जो अमीबीय पेचिस होता है, अमीबॉइड जो डिसेंट्री होती है, वह एंट अमीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ के द्वारा होती है। ये एक प्रकार के परजीवी है जो कि मनुष्य के शरीर के अंदर पाया जाता है, आंत में पाया जाता है। अब एक चित्र के सहायता से समझते हैं। ये एक अमीबा का चित्र है। यहाँ आप देखेंगे जो ये संरचनाएं हैं, ये वाली संरचनाएं, ये जो संरचना होती हैं इन्हें हम कहते हैं स्यूडोपोडिया। ठीक है, कई सारे इनके शरीर में स्यूडोपोडिया पाए जाते हैं जो कि चलने में सहायक होता है या ये गति के लिए आवश्यक होता है और साथ ही साथ भोजन को पकड़ने में भी ये सहायक होता है। कभी-कभी जब अमीबा यहाँ पर जैसे जल में प्रेजेंट होता है तो जैसे भोजन इसको दिखाई देता है तो अपने स्यूडोपोडिया को इस तरह से फैलाता है और यहाँ से भी ये क्या करेगा, अपने जो ये स्यूडोपोडिया इस तरह से फैलाएगा तो धीरे धीरे इसका जो स्यूडोपोडिया है बढ़ते जाएंगे और धीरे धीरे जो स्यूडोपोडिया बढ़ेंगे और चारों तरफ से एक बाउंड्री यहाँ पर बन जाती है और उसके अंदर भोजन फंस जाता है। तो जो ये संरचना बनती है, अब इस संरचना को फूड वैक्यूल कहते हैं। इसके अंदर जो ये भोजन है, भोजन का पाचन होता है और जो ये यहाँ पर साइटोप्लाज्म है अमीबा के शरीर के अंदर, साइटोप्लाज्म से फूड वैक्यूल में एंजाइम्स जाते हैं जो भोजन को पचाते हैं और पचने के बाद जो पचा हुआ भोजन होता है वापस इसी साइटोप्लाज्म में आता है और जो अपच भाग होता है इसी के अंदर रह जाता है। और शरीर में किसी भी साइड से जो ये सेल मेम्ब्रेन है, किसी भी तरफ से यह जो अपच भोजन भोजन होता है वो बाद में शरीर के बाहर एक तरह से फीकल मैटर के रूप में भेज दिया जाता है। तो इस तरह से अमीबा को भोजन प्राप्त होता है और भोजन प्राप्त करने में स्यूडोपोडिया बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
अब जो अमीबा का जो दूसरा जो अमी जो प्रोटोजोआ का जो दूसरा समूह है वह है कशाभी प्रोटोजोआ या Flagellated Protozoa. नाम से ही अंदाजा आ रहा है कि इनके शरीर में फ्लेजिला प्रेजेंट होता है। तो पहला इसका जो लक्षण है वह है इस समूह के सदस्य स्वच्छंद अथवा परजीवी होते हैं। ये फ्री लिविंग भी होते हैं, ठीक है, ये फ्री लिविंग अर्थात फ्रीली ये पाए जा सकते हैं, या यह परजीवी के रूप में, या आप कह सकते हैं इसको ये पैरासाइट के रूप में भी यह पाए जाते हैं। इनके शरीर पर कशाब पाया जाता है। कशाब उसे हम क्या कहते हैं, उसके उसे कहते हैं फ्लेजिला। तो इनके शरीर पर कशाब या फ्लेजिला पाया जाना बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण होता है। जो परजीवी कशाभी प्रोटोजोआ है वह रोग उत्पन्न करते हैं। उदाहरण के लिए एक निद्रालु व्याधि या जिसको कहते हैं स्लीपिंग सिकनेस रोग, वह जो रोग होता है एक कशाभी प्रोटोजोआ होता है या Flagellated Protozoa ट्रिपेनोसोमा के द्वारा होता है। जो ये ट्रिपेनोसोमा है इसका अगर हम लोग साइंटिफिक नेम लिखें, ट्रिपेनोसोमा, ट्रिपेनोसोमा ब्रूसियाई गैम्बियंस, ठीक है, ट्रिपेनोसोमा ब्रूसियाई गैम्बियंस, इसके द्वारा स्लीपिंग सिकनेस रोग होता है, स्लीपिंग सिकनेस रोग होता है। और इस स्लीपिंग सिकनेस रोग को ट्रिपेनोसोमिएसिस भी कहते हैं। जो ट्रिपेनोसोमा ब्रूसियाई गैम्बियंस है इसके द्वारा स्लीपिंग सिकनेस या निद्रालु व्याधि रोग होता है और इस रोग को ट्रिपेनोसोमिएंसिस, ट्रिपेनोसोमिएसिस भी कहते हैं। और ये एक प्रकार की एक मक्खी होती है जिसे सीसी मक्खी कहते हैं। यहाँ पर टी साइलेंट है, तो सीसी एक जो फ्लाई होती है या सीसी मक्खी होती है उसके द्वारा यह ट्रांसमिट होती है, ये ट्रांसमिट होती है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। तो ये मोस्टली जो ये बीमारी है यह सब सहारन अफ्रीकन या कह सकते हैं कि उसको अफ्रीका वाली कंट्री में ये बीमारी मोस्टली देखने को मिलती है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसका डायग्राम की सहायता से इसको समझते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये ट्रिपेनोसोमा का यहाँ पर डायग्राम दिया हुआ है जिसमें ये जो है फ्लेजला है, फ्लेजला जो फ्लेजला पाया जाता है बहुत ही महत्वपूर्ण इसका लक्षण है।
आगे हम लोग बात करेंगे पक्ष्माभी प्रोटोजोआ या Ciliated Protozoa. इनके शरीर में सीलिया प्रेजेंट रहता है। ये सदस्य जलीय तथा अत्यंत सक्रिय गति करने वाले जीवधारी हैं, जल में पाए जाते हैं और बहुत तेजी से गति करने वाले होते हैं। अत्यंत इसमें तेज गति इसमें देखने को मिलती है, काफ़ी सक्रिय होते हैं क्योंकि इनके शरीर में जो गति करने वाले जो ऑर्गन होते हैं, जो अंग होते हैं, सीलिया, वो बहुत ज़्यादा संख्या में प्रेजेंट रहते हैं। इनके शरीर पर हजारों की संख्या में पक्ष्माभ या इसको हम कहते हैं सीलिया, पक्ष्माभ या सीलिया पाए जाते हैं। इनमें गुहा या जो ग्रसिका होती है जो कोशिका सतह के बाहर की तरफ खुलती है। अगला पॉइंट है पक्ष्माभ या सीलिया की लयबद्ध गति के कारण भोजन गलट की तरफ भेज दिया जाता है। तो इनमें जो सीलिया है, सीलिया के दो, दो मुख्य कार्य होते हैं। नंबर पहला, इनके शरीर को गति प्रदान करना या एक तरह से लोकोमोटरी ऑर्गन का काम करता है। जो सीलिया होता है लोकोमोटरी ऑर्गन का काम करता है या चलन में सहायक होता है। और जो दूसरा जो ये सीलिया होता है वह भोजन को इनके गलट में या कह सकते हैं इनके मुख की तरफ भेजने का काम करता है। उदाहरण के लिए पैरामीशियम बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है। पैरामीशियम एक चित्र के सहायता से समझते हैं। यहाँ आप देखेंगे ये पैरामीशियम का चित्र है। इन इसके शरीर के चारों तरफ ये जो छोटी छोटी ये संरचनाएं हैं, इसको हम सीलिया कहते हैं। बहुत बहुत हजारों की संख्या में सीलिया इनके शरीर के बाहर पाए जाते हैं। और भोजन जो है ओरल जो ग्रूव है यहाँ पर इसकी तरफ भेज दिया जाता है और यहाँ से ये भोजन अंदर की तरफ प्रवेश करता है और प्रवेश करने के बाद जो भोजन होता है इस संरचना के अंदर ऐसे बंद हो जाता है और इसी को हम कहते हैं फूड वैक्यूल या खाद्य रिक्तिका। और एक इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि जो पैरामीशियम होता है उसमें दो केंद्रक पाए जाते हैं। एक जो बड़ा केंद्रक होता है उसको मैक्रो न्यूक्लियस कहते हैं और जो छोटा केंद्रक होता है उसको माइक्रो न्यूक्लियस कहते हैं। पैरामीशियम में कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल या संकुचनशील रिक्तिका भी पाई जाती है, जो यहाँ पर आप देख रहे हैं संकुचनशील रिक्तिका है, जिसका काम ऑस्मो रेगुलेशन करना होता है। अर्थात अगर इसके शरीर में जैसे पानी की मात्रा कम या अधिक है उसको सब नियंत्रित करने का कार्य आ, ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल करता है। इसके साथ साथ इसमें जो नाइट्रोजनस जो वेस्ट होते हैं उनको भी रिमूव करने का कार्य करता है। अब भोजन का जैसे पाचन होता है तो यहाँ से जैसे यहाँ पर एनल जो पोर है इसके द्वारा भोजन जो अपच भोजन होता है वो बाहर भेज दिया जाता है।
चौथा जो प्रोटोजोआ का समूह है वह है स्पोरोजोआ। जैसे नाम से आ रहा है कि इनके लाइफ में स्पोर जैसी संरचना देखने को मिलती है। इनके जीवन चक्र में संक्रमण करने योग्य बीजाणु या स्पोर जैसी अवस्था पाई जाती है। तो मोस्टली जो स्पोरोजोआ है ये संक्रमण फैलाते हैं, रोग फैलाने का ये कार्य करते हैं। इनमें चलन अंगों का अभाव होता है। उदाहरण के लिए प्लाज्मोडियम या जो मलेरिया परजीवी होता है। जो स्पोरोजोआ हैं उसके अंतर्गत प्लाज्मोडियम आते हैं। प्लाज्मोडियम बहुत सारी इसकी स्पीशीज हैं, जैसे कि प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ठीक है, प्लाज्मोडियम वाई प्लाज्मोडियम वाइवैक्स है, और प्लाज्मोडियम फेल्सीपेरम है, और प्लाज्मोडियम मलेरियाई है, और प्लाज्म तो इस तरह से Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae, तो इस तरह से काफ़ी सारे प्लाज्मोडियम की जो स्पीशीज़ हैं इनका जो कार्य है मलेरिया रोग को फैलाना। जो मलेरिया रोग मलेरिया रोग होता है वो प्लाज्मोडियम के कारण होता है, लेकिन मलेरिया रोग को फैलाने का कार्य करता है मादा एनाफिलीज मच्छर। मादा एनाफिलीज मच्छर जो है वह है वेक्टर, ठीक है, जो कि मलेरिया को एक संक्रमित व्यक्ति से दूसरे स्वस्थ व्यक्ति में तक फैलाने का कार्य करता है। जो मलेरिया का जो परजीवी होता है या मलेरिया किस कारण से होता है, मलेरिया एक प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ के द्वारा होता है, और मलेरिया रोग को एक संक्रमित व्यक्ति से दूसरे स्वस्थ व्यक्ति में फैलाने का कार्य मादा एनाफिलीज मच्छर के द्वारा किया जाता है। प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र मनुष्य और मच्छर दो में, दो जो ये जीव हैं इनमें पूर्ण होता है।